तो आइए दोस्तों, आपका Ek Nazar Krishi चैनल में स्वागत है। देखिए, आज हम आपको कीवी की के पौधे दिखाते हैं कि भगवान ने क्या कहर बरपाया इस पर। इतनी बजरी गिरी जिससे पत्ते भी जो है मतलब छलनी हो गए। ये देखिए, इसमें इतना मोटा पत्ता होता है जो मतलब टूटता भी जो है बहुत कम है, लेकिन बजरी से जो है इसका जो है ये बिल्कुल ये हाल हुआ। तो ये देखिए, इसमें इस वक्त जो इतनी बजरी गिरी कि हद से ज़्यादा। ये देखिए, इस वक्त जो है बजरी से जो है मतलब जहाँ तक भी आपकी नज़र जाएगी इतने बस यही जो है मंजर इसमें देखने को मिलेगा। कुछ पौधे तो ऐसे मतलब जिसमें पत्ते भी नहीं रहे, वो भी हम दिखाते हैं आपको, लेकिन पहला ये देखिए आप पूरा बगीचा दिखाते हैं हम आपको। ये देखिए, इस वक्त इस पर धूप भी लगी है, लेकिन धूप का जो है मतलब धूप से थोड़े कम दिखते हैं, लेकिन ये देखिए टहनियाँ भी सामने दिखाई दे रही है। जबकि इसमें पत्ते थे तो इसमें कोई टहनी सामने नहीं दिखाई दे रही थी। बीच बीच में कीवी भी दिखाई दे रही है। ये देखिए, कीवी भी है बीच में रही हुई इसमें, लेकिन इतनी बजरी गिरी जिससे कि बुरा हाल हो गया। आप पत्ते को देखिए, आप बिल्कुल इस कर गए तो ये हाल हुआ बजरी से। अब बजरी जो है इस वक्त कम से कम आधे पौने घंटे तक जो है बजरी ऐसे गिरती रही, जिससे मतलब पत्ते का जो है, पत्ते तो छोड़ो, यहाँ कीवी भी जो थी मतलब आधो आधो जो है ऊपर से वो भी काफ़ी झड़ गई। तो अब हम आपको और दिखाते हैं आगे तक, क्योंकि आगे धूप भी है, सामने ऐसा लगता है कि जैसे पत्ते सूखे पड़े हैं। चलिए दिखाते हैं आगे को। तो ये देखिए आगे तक, ये देखिए ऐसे लगता है जैसे कि पत्ते जो है सूख चुके हैं। लेकिन ये सूख नहीं रहे, ये जो है बजरी से बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। सारे पत्ते ऐसे जैसे कि पतझड़ के इसमें गिरते हैं, वैसे जो है ये पत्ते इस बजरी से ख़राब हुए। ये देखिए, अब ऐसे ही जो है ये सूख रहे हैं पत्ते। ये देखिए, ये हाल है। कुदरत के आगे जो है किसी का ज़ोर भी नहीं चलता। तो इसमें जो है सारी टहनियाँ जो है दिखाई दे रही है। ये देखिए आगे तक आगे तक जो है ऐसे ही जो है मतलब पूरा खेत जो है छलनी हो गया। इतनी बजरी गिरी। ये देखिए, यहाँ पे तो बिल्कुल ही टहनियाँ दिख रही है, बिल्कुल टहनी दिख रही है। पत्ते तो बहुत कम दिखाई दे रहे हैं। ये देखिए यहाँ तक। अब इसको हम नज़दीक करके दिखाते हैं तो ये नज़दीक ही तो दिखा रखा था, लेकिन अब हम इसको आपको पूरा ही दिखाते हैं। ये देखिए आराम से ऐसे लगता है जैसे कि पत्ते बिल्कुल सूख रहे हैं। ये देखिए ये देखिए काफ़ी जो है मतलब इसमें दूर दूर तक जो है टहनियाँ जो है बिल्कुल सामने स्पष्ट दिखाई दे रही है। आप जो है इसमें पत्ते जो है बहुत कम और मतलब सबूत पत्ता तो एक भी नहीं रहा। अब हम आपको और दिखाते हैं टहनी है। अगर आप पेड़ के नीचे देखो तो इस ढंग से जो है ये पत्ते जो है सारे मतलब नीचे गिर चुके हैं। ये देखिए, ये पत्ते हैं, ये ये देखिए ऐसे लगा जैसे एक बिस्तर बिछाते हैं नीचे सोने के लिए, वैसे जो है ये पत्ते का जो है बिस्तर बिछ चुका है, यानी कि सारे पत्ते ऊपर से गिर गए। अब इसमें देखिए इस ढंग से जो है ये हमने जितनी भी आपको ये वीडियो दिखाई है, दूर से दिखाई थी जितनी भी, तो ये नज़दीक आकर जो हमने दिखा रहे हैं आपको। तो इस ढंग से जो है ये देखिए पत्ते का बिस्तर ऐसे बिछ चुका है और टहनियाँ बिल्कुल खाली हो चुकी है। ऐसी टहनी है दिसंबर में आती है। जबकि ये बारिश जो है ये तेईस बाईस दिसंबर को जो है, बाईस, सॉरी, बाईस अक्टूबर को जो है ये बारिश हुई थी। तो बाईस अक्टूबर को जो है शाम के समय में जो है ये बारिश इतनी हुई जिससे कि ये इस टहनियों का ये बुरा हाल हो चुका है। ये देखिए, इसमें जो है पत्ते भी मतलब टहनियों में पत्ते तक नहीं रहे। इसमें कीवी भी है सामने, ये देखिए कीवी भी, ये कीवी के भी है बीच बीच में, लेकिन इस कीवी का भी जो है हाल माड़ा हो चुका है। अब ये देखिए, ऐसे सूख चुके हैं पत्ते जैसे कि मतलब ये देखिए पत्ते, ये सारा मतलब पत्ते का जो है बुरा हाल। और कीवी जो है मतलब कीवी में भी काफ़ी नुकसान हुआ है। अब हम आपको थोड़ा आगे चलकर दिखाते हैं थोड़ी सी। दूसरे खेत में आ चुके हैं हम निचले। तो ये जो है, ये देखिए, टहनियों का सिवा जो है कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। जो पत्ते दिखाई दे रहे हैं, ये बहुत कम पत्ते हैं। ये तो ऐसे दिखाई दे रहे हैं जैसे कि एक काफ़ी मतलब साइड में लगे हो, लेकिन ऐसे इसकी जो है बिल्कुल प्रियोनी सी बन चुकी है, जैसे वो छाननी होती है एक, वैसे बन चुकी है। अब इस खेत में देखिए आप इधर को भी ऐसे लगता है कि जैसे कि मतलब ऊपर से बिल्कुल सूख चुके हैं। अब जो इसमें कटिंग करने में भी जो है मतलब बिल्कुल आसान हो चुका है कि अब जो है नवंबर में जो है इसकी कटिंग हो जाएगी, क्योंकि पत्ते जो है नवंबर तक इसमें रहेंगे ही नहीं। तो फिर हम आपको इसकी वीडियो एक और बताएंगे और दिखाएंगे इसकी वीडियो कि आगे मतलब इसमें जो है पत्ते का क्या हाल होता है, बजरी से जो है मतलब पत्ता कैसे सूखता है, इस चीज़ को दिखाएंगे हम आपको। एक तो अपने आप सूखता है, तो दूसरा जो है बजरी गिरने के कारण जो है पत्ता सूखता है, तो किस ढंग से जो है पत्ता सूख कर जो है गिरता है। तो thank you दोस्तों, बने रहिए आप हमारे चैनल के साथ और देखते रहिए इस चैनल को। सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और आगे शेयर भी करें। धन्यवाद।